students को network marketing करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो मेरे पास सबसे ज्यादा आ रहा है आजकल। इस सवाल का जवाब मैं आपको बड़े अच्छे तरीके से देना चाहता हूं। और फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं, जिस तरीके से कई देशों में यह नियम है, कई देशों में यह नियम है कि वहां पर हर एक आदमी को ग्रेजुएशन पूरी करने के बाद एक या दो साल मिलिट्री के लिए काम करना जरूरी है, सेना में काम करना जरूरी है। और दोस्तों सच बताऊं तो मैं भी दिल से यही चाहता हूं कि भारत में भी काश ये नियम हो जाए कि हर आदमी को ग्रेजुएशन की डिग्री तभी मिलेगी जब वो सेना में दो साल काम करेगा, क्योंकि यार लाइफ बन जाती है, लाइफ बन जाती है। सेम वे फ्रेंड्स, मैं ये बताना चाहूंगा कि अगर आप अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, आप अपनी जिंदगी में डॉक्टर बने, चार्टेड अकाउंटेंट बने, इंजीनियर बने, whatever you want to be in your life, आपको जिंदगी में एक बार network marketing जरूर करनी चाहिए। जी हाँ, जिंदगी में एक बार network marketing जरूर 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 कर लेना, आपकी लाइफ बन जाएगी। जैसे दो साल आर्मी में बिताने के बाद वो आदमी पूरी जिंदगी एक डिसिप्लिन लाइफ जीता है, ब्रेव हो जाता है, स्ट्रांग हो जाता है, आर्मी वाला कॉन्फिडेंस आ जाता है। ऐसे जो आदमी लाइफ में एक बार खुलकर network marketing कर लेता है ना, वो अपनी जिंदगी में कुछ भी करे उसका कॉन्फिडेंस लेवल ही अलग हो जाता है। ये मेरी अपने 24 साल का एक्सपीरियंस आपको बताने जा रहा हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Lalit Arora है और मैं पिछले 24 सालों से network marketing इंडस्ट्री में काम कर रहा हूं और करीब करीब 2000 से ज़्यादा सक्सेसफुल सेमिनार भारत में करने के बाद, 30 लाख लोगों को ट्रेन करने के बाद ये वीडियो आपके लिए लाया हूं। ध्यान से सुनना। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करिए, बेल का बटन दबाइए और कमेंट जरूर करना, कमेंट जरूर करना, राइट। सो दोस्तों, students के लिए network marketing करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब आप कहेंगे क्यों, और आपके मन में एक सवाल आएगा, स्टूडेंट की पढ़ाई खराब नहीं होगी? मेरे पास ऐसे बहुत सारे लोग आए जिनके पेरेंट्स आए, अगर मेरा बच्चा बिजनेस में लग गया तो उसकी पढ़ाई खराब हो जाएगी। हेलो, ये बहुत गलत सोच है। ये 1956 की सोच है कि पहले मेरा बेटा बारहवीं करेगा, फिर मेरा बेटा ग्रेजुएशन करेगा, फिर मेरा बेटा पोस्ट ग्रेजुएशन करेगा, फिर मेरा बेटा नौकरी के लिए लाइनों में लगेगा। 1956 की सोच लेकर 2021 में कैसे जियोगे मेरे भाई? आज के समय में हर एक स्टूडेंट बहुत कुछ एक ही समय पर कर रहा है, क्योंकि वो जानता है कंपटीशन कितना बड़ा है। सो अगर वाकई ही आप अपने अंदर या आप अपने बच्चों के अंदर, students के अंदर आप लीडरशिप क्वालिटीज डालना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो लीड करे, तो उसको network marketing एक बार जरूर ज्वाइन करा देना। और आइए मैं आपको बताता हूं कि students को network marketing क्यों ज्वाइन करना चाहिए। पॉइंट नंबर वन लिखिए, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट। जी हां, एक बात मैं आपको बता दूं, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट एक ऐसी चीज है जो कि प्रैक्टिकल ही सीखी जाती है। जब कोई स्टूडेंट network marketing में आता है, जब वो माहौल देखता है, वो प्रेजेंटेशंस देखता है, वो सेलिंग स्किल सीखता है, वो पब्लिक स्पीकिंग देखता है, वो उसके अंदर बहुत सारे गुण पैदा होते हैं और पर्सनैलिटी डेवलप होती है। और एक स्टूडेंट को क्या चाहिए? एक स्टूडेंट जो अभी स्कूल कॉलेज से बाहर निकला है उसको भाई साहब अपनी पर्सनैलिटी पर सबसे ज्यादा काम करना होगा। So point number one, personality development. Point number two, communication skills. Hello भाई साहब, आप अपनी जिंदगी में कुछ भी करें, आप नौकरी करें, आप ट्रेडिशनल बिजनेस करें, आप दुकान खोलें, आप ट्रेडिंग का काम करें, whatever you will do, you have to talk to the people. आपको लोगों से बात करनी पड़ेगी। और ये बात सच है, चाहे आप कोई एक आम आदमी हो या भारत का प्रधानमंत्री हो, कम्युनिकेशन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मैं हर बार बोलता हूं, मनमोहन सिंह जी और नरेंद्र मोदी सी नरेंद्र मोदी जी में क्या फ़र्क है, ये सिर्फ मुझे तो कम्युनिकेशन स्किल का फ़र्क दिखाई देता, बाकी मुझे राजनीति से कोई बहुत ज़्यादा मेरे को नॉलेज नहीं है राजनीति की, बट कम्युनिकेशन स्किल में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है, राइट। सो कम्युनिकेशन स्किल आपकी ज़िंदगी का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर हो सकता है। Point number three, skill set. दोस्तों कम्युनिकेशन स्किल बहुत सारे स्किल्स का एक हिस्सा है। इसके अलावा लोगों के साथ उठना बैठना कैसे है, उनके साथ बर्ताव कैसे करना है, कैसे किसी स्ट्रेंजर से मिला जाता है, कैसे किसी सीनियर आदमी से मिला जाता है, ये सारे स्किल्स हैं जो कि बहुत सारे लोग नौकरी करने के 10-10, 15-15 साल के बाद भी कई बार नहीं सीख पाते हैं। लेकिन network marketing में आप हर रोज नए-नए लोगों से मिलते हैं, सो बड़े सारे स्किल सीखने को मिलते हैं। students, ये मौका छोड़ मत देना। एंड पॉइंट नंबर फोर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है यार। पॉइंट नंबर फोर क्या है? पैसा। जी हाँ, सबसे ज्यादा पैसे की किसको जरूरत है? मैं आपको एक बात बता दूं, पैसे की सबसे ज्यादा जरूरत किसको है? स्टूडेंट को। आप कहोगे लो जी लो, स्टूडेंट को कैसे है पैसे की सबसे ज्यादा जरूरत? जी हाँ, क्योंकि यही तो वो उम्र है जब वो एंजॉय कर सकता है। अब मेरी और आपकी उम्र में हम लोग क्या एंजॉय करेंगे, क्या खाएंगे? हम तो खाते समय भी सोचते हैं, पीते समय भी सोचते हैं। लेकिन यस, ग्रीन एज, दोस्तों मेरी बात लिख लेना, ग्रीन एज में अगर इनकम आने शुरू हो जाए, what is green age? Green age जब आपके अंदर जोश होता है, जब आपके अंदर एक्साइटमेंट होता है, जब आपके अंदर पूरी एनर्जी होती है, जब पूरी दुनिया आपके सामने खुली हुई है, सिर पे कोई जिम्मेदारियां नहीं है, ना बीवी ना बच्चे ना रिश्तेदारियां आपको संभालनी है, सिर्फ आपको अपना करियर बनाना, ये होती है ग्रीन एज। ग्रीन एज, और ग्रीन एज में जिस आदमी को पैसा आना शुरू हो जाए उससे बड़ी कोई बात ही नहीं है बॉस, राइट। सो आप पॉकेट मनी, आप एक बहुत अच्छी हैंडसम इनकम यहां से कमा सकते हैं। शुरू में पॉकेट मनी, अरे यार students को बड़ी दिक्कत होती है, पापा से हर रोज पापा पैसे दे दो, पापा पूछते हैं क्यों, पापा गर्लफ्रेंड को गिफ्ट देना, पापा कान पे लगाते साले गर्लफ्रेंड को गिफ्ट देना है। <laughs> <laughs> होता होगा ना? यस, network marketing में आ जाओ, पॉकेट मनी निकालो, सीखो और साथ में थोड़ा थोड़ा कमाना शुरू करो। धीरे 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 आपका एक प्रोफाइल बिल्ड हो जाएगा। मेरा नेक्स्ट पॉइंट जो students के लिए ज़रूरी है network marketing kyon karen, वो है टाइम मैनेजमेंट। जी हाँ, टाइम मैनेजमेंट सीखने के लिए network marketing करना, क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसी इंडस्ट्री है यहाँ पर सब कुछ सिखाया जाता है। मैं खुद सिखाता हूँ क्योंकि मैं network marketing coach हूँ, digital network marketing coach हूँ। भारत के लाखों लोग मेरे से सीख रहे हैं। आज हमने कम्युनिटी बनाई हुई है, भारत में ये अपनी तरह की पहली कम्युनिटी है जहां पर हम लोगों को सिखाते हैं और यहां पर हर चीज़ सिखाई जाती है। यार टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यार चैटिंग करो ना, लेकिन उसका एक टाइम सेट कर लो। यार वीडियो देखो ना, बट उसका एक टाइम सेट कर लो, मुझे इतनी देर ही वीडियो देखना। Instagram पर डालो ना पोस्ट, टाइम पास करो ना Instagram पर, बट एक लिमिट रख लो ना यार। वेब सीरीज देखनी है देखो, कौन रोक रहा है यार तुम्हें, एक टाइम सेट कर लो ना कि मैं इतनी देर ही देखूंगा बस। सो, आपको ये सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं, टाइम मैनेजमेंट। और अगला पॉइंट जो students के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो है पंक्चुअलिटी। जी हाँ, स्टूडेंट लाइफ में जनरली हम लोग जब कॉलेज लाइफ में होते हैं तो बड़े आराम से, हमने देखा है कि बहुत आराम की ज़िंदगी जीना की कोशिश करते हैं स्टूडेंट, जी नहीं पाते, कोशिश करते हैं। लेकिन यस, टाइम की पंक्चुअलिटी सीखनी है तो बिजनेस करना पड़ेगा, बिजनेस करना है तो network marketing करना पड़ेगा, क्योंकि इससे सस्ता सुंदर और कोई उपाय नहीं है। आप एक बात बताओ, आप एक्सपीरियंस लेना चाहते हो बिजनेस करने का तो दो ही चीजें हैं, या तो किसी बिजनेसमैन के पास नौकरी करोगे आप, या फिर आप अपना बिजनेस खोलोगे। अपना बिजनेस आपके पिताजी आपको खोल के नहीं देंगे, उनको पता है ये अभी कुछ नहीं कर पाएगा, अभी ये कॉलेज से निकला, इसको ज़्यादा नॉलेज नहीं है, वो पैसा नहीं लगा कर देंगे, उम्मीद है ऐसी, राइट, क्योंकि मेरे पापा भी यही बोलते थे। और दूसरी चीज़, नौकरी करना एक अच्छा डिसीजन नहीं हो सकता कि नौकरी करके मैं एक्सपीरियंस लूं। तीसरी चीज, अगर बिजनेस का एक्सपीरियंस लेना है तो network marketing में आ जाओ, फ्री में एक्सपीरियंस मिलेगा बिना पैसा लगाए, क्योंकि यहाँ पैसा तो कोई बहुत ज़्यादा लगता ही नहीं है, खाली कुछ प्रोडक्ट्स लेने और आपकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है, राइट फ्रेंड्स। इसके बाद अगला point, seventh point, seventh point, strong profile. जब आप कुछ समय network marketing कर लेते हैं, छह महीने, एक साल, और कॉलेज के साथ साथ आप 18 साल की उम्र के बाद ये काम शुरू कर सकते हैं। ध्यान से सुन लेना, जितने लोग 18 साल से ऊपर हो चुके हैं वो network marketing अपने नाम से कर सकते हैं। You are eligible for network marketing industry, right. So strong profile, जब तक आपकी कॉलेज पूरा होगा, जब तक आपकी स्टडीज पूरी होंगी, आपके प्रोफाइल में साथ में जुड़ जाएगा, इस बंदे ने network marketing में तीन साल दिए हैं, इस बंदे को सेल्स का तीन साल का एक्सपीरियंस है, इस बंदे को मार्केटिंग का तीन साल का एक्सपीरियंस है, इस बंदे को कम्युनिकेशन स्किल्स का तीन साल का एक्सपीरियंस है। ढेरों एक्सपीरियंस लेकर आप इंटरव्यू में बैठोगे अगर नौकरी ढूंढने की नौबत आई तो भी, right. And point number eight, आठवां पॉइंट, सोशल सर्कल। आपको पता है कितना बड़ा सोशल सर्कल आपका बन जाएगा भाई साहब? जी हाँ, आप अभी स्टूडेंट हैं, लेकिन स्टूडेंट होने के साथ साथ आपके कांटेक्ट में इतने बड़े बड़े लोग आ जाएंगे, कोई डॉक्टर, कोई चार्टेड अकाउंटेंट, कोई इंजीनियर, कोई दिल्ली में, कोई कलकत्ता में, कोई बॉम्बे में, कोई मद्रास में, हर जगह पर आपके जानने वाले लोग होंगे। अगर आप अच्छे से network marketing करेंगे आपका सोशल सर्कल बहुत बड़ा हो जाता है। ये सोशल सर्कल सोशल मीडिया वाला नहीं है जहां पर कोई एक दूसरे को नहीं जानता, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं। ये डिजिटल सोशल सर्कल नहीं है, ये पर्सनल सोशल सर्कल है जहां पर लोग एक दूसरे को जानते हैं और एक दूसरे की मदद करते हैं। एंड लास्ट पॉइंट, हालांकि मेरे पास ढेरों पॉइंट है, फिर भी मैंने इसको कट शॉर्ट किया, मैं वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करना चाहता। नौवां पॉइंट है इंडिपेंडेंट। अच्छा, आप में से कितने लोग चाहते हैं कि जब आपकी एजुकेशन पूरी हो आपको नौकरी ढूंढने के लिए लाइनों में ना लगना पड़े? आप में से कितने लोग चाहते हैं? बहुत सारे लोग चाहते होंगे। तो दोस्तों आइए network marketing में आइए। जब तक आप पढ़ाई कर रहे हैं डेली एक घंटा दो घंटा साथ साथ में दीजिए, पढ़ाई मत छोड़ देना। हेलो, ध्यान से सुन लेना। लेजर टाइम में से आपका जो कंफर्टेबल टाइम होता है ना, जिसमें आप चैटिंग करते थे, जिसमें आप वीडियो देखते थे, वो वाला टाइम network marketing को दे दो, आपकी लाइफ बदल जाएगी, आप इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। जिस समय पर आपके यार दोस्त नौकरियां ढूंढने के लिए लाइनों में लगे होंगे, उस समय पर आप अपना बिजनेस संभाल रहे होंगे। जिस समय पर आपके यार दोस्त नौकरी ढूंढ रहे होंगे, उस समय पर आप नौकरियां बांट रहे होंगे। क्लियर हो रहा है आपको? सो, दोस्तों ये नौ पॉइंट्स मैंने आपको बताए कि students को network marketing क्यों करना चाहिए, और मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट डालना, इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना, अपने सभी दोस्तों को जरूर भेजना, ताकि उनको समझ में आए कि network marketing इंडस्ट्री सिर्फ पैसा कमाने का रास्ता नहीं है, network marketing इंडस्ट्री एक अच्छा इंसान बनने का रास्ता है, network marketing इंडस्ट्री अपने आप में एक लाइफस्टाइल है, network marketing इंडस्ट्री आपको लीडर बनाती है। राइट फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो इससे भी पावरफुल होने वाला है, देखना मत भूलना। Thank you very much, take care, bye bye.